धोखा ना हो, उनका पैसा बर्बाद ना, लेकिन बहुत शानदार और बहुत जानदार स्टार्टिंग। देखिए मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ, ये जो आप 0.5 रिली टाइम ही बोलते थे, 50% से ज़्यादा भी जो आप रिपीटिंग का रिपीटिंग होना चाहिए जब। तो आज की इस नॉलेजेबल वीडियो में हमारे सभी मित्रों का, हमारे यूट्यूबर्स का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि जो भी भाई हमारे इस चैनल को देखते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो। मैं इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूं। यह वीडियो जो है बहुत ही जानदार वीडियो होने वाली है। आप इस वीडियो में देखेंगे, इस वीडियो में मैं आपको किस तरह से सेट करना बताऊँगा, किस तरह से इसका इको सेट किया जाता है और किस तरह से इसको चलाया जाता है और किस तरह से इसकी बेस्ट क्वालिटी रहती है, वो ये मैं क्या लगाया हूँ। आप वीडियो पे पूरा बने रहिए, वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि जो भी बातें होती हैं उसको आप सिस्टम के देखने के साथ बातों को भी समझना ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो आप देख रहे हैं ये रोलैंड का हमारा इको चैम्बर भी बोलते हैं, इको effect processor भी इसको बोलते हैं। तो इको चैम्बर है या इको भी बोलते हैं कि ये हमारा इको है। तो जहाँ भी जो लोग बोलते हैं तो उसको ही समझ लेते हैं। इससे जो सबसे अच्छा सिस्टम सबसे पहले यही चलता था। आज से 20 साल पहले कोई नहीं जानता था, कोई सिस्टम नहीं था। तो इसी ने सभी साउंड वालों को साउंड सिस्टम चलाना सिखाया है, किस तरह से इको होती है। तो ये सिस्टम सबसे पहले हमारा आया था और इसी से हमारी सभी साउंड वालों ने शुरुआत की थी। और ये बहुत ही सस्ता सिस्टम आता था और बहुत ही शानदार डिले। इसकी आज भी इसके डिले का कोई भी मुकाबला नहीं है, चाहे कोई भी effect processor मार्केट में आ गया हो, लेकिन इसका जवाब आज भी नहीं है मार्केट में। सही यदि कहा जाए तो इसका मार्केट में आज भी कोई जवाब नहीं है। ये बहुत ही शानदार क्वालिटी देने वाला, ये जहां भी आप लगाओगे तो कोई ये नहीं कह सकता कि डिले में कहाँ इतनी डिले चाहिए, कितना रिपीट चाहिए, कितनी टाइमिंग, आपको कितना क्या करना है। ये बहुत ही शानदार क्वालिटी आपको देगा। तो इसके बारे में मैं आपको बताना है, वो सस्ता भी है, यानी 2000-2200 रुपये में आपको मार्केट में मिल जाएगा। और मैं इस वीडियो में जो हमारे नए भाई हैं जो अभी साउंड सर्विस का काम शुरू किया है या जो शुरू करना चाहते हैं हमारी वीडियो देख करके, तो इससे आप शुरू करेंगे तो आपको इसमें बहुत रुपया मिलेगा। इसमें बहुत अच्छा काम है ये, और एक शुरुआत आप इससे कर सकते हैं और छोटे से प्रोग्राम से आप शुरुआत कर सकते हैं और आसानी से आपका बहुत सिस्टम शानदार चलेगा। तो आपको सबसे पहले मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग जितने भी भाई हमारी वीडियो को देखते हैं तो प्लीज़, मैंने देखा है कि आप लोग गलत सामान ख़रीदते हैं, गलत स्पीकर ख़रीदते हैं और गलत एम्पलीफायर ख़रीद लेते हैं और उसके बाद में फिर परेशान होते हैं। मैंने अपने वीडियो का चैनल का शुरुआत भी इसी तरह से किया था कि आप शुरुआत में आपको महंगा मिले मत खरीदिए, बिल्कुल आपके पास पैसे नहीं हैं बिल्कुल मत खरीदिए, लेकिन कचड़ा सामान खरीद के नहीं लाइए, आपको नहीं तो ये कचड़े के भाव में ही बेचना पड़ेगा। और मैं जो आपको बता रहा हूँ आपको वही लेना पड़ेगा, तभी आप साउंड सर्विस चला पाओगे। क्योंकि यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो हैं, बहुत सारी चीज़ें दिखाने वाले भी हैं और आप उनको देख करके वो इतना बता देते हैं उसमें कि आपको देख के लगता है कि चलो ये तो बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, कोई भी मार्केट में अच्छी आप शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले मैं कोई एक स्पॉन्सर वीडियो में किसी का प्रचार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं अपने अनुभव के आधार पर बताऊँ, ना किसी का प्रचार करता हूँ, ना मेरा चैनल इतना बड़ा है कि मुझे कोई पैसे देता हो प्रचार की, तो इतनी बड़ी हमारी वो पहुँच नहीं है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे सब्सक्राइबरों के साथ धोखा ना हो, उनका पैसा बर्बाद ना जाए और हमारे जो भी नए भाई हमारे चैनल से जुड़ते हैं तो उनसे भी हमारी रिक्वेस्ट है कि आप बिल्कुल भी कोई भी कुछ भी कहे, आपको जो मैं मटेरियल सजेस्ट कर रहा हूँ आप वो ख़रीदिए और उससे आप स्टार्टिंग कीजिए, तो आपकी गारंटी मैं लेता हूँ कि आपको कोई भी सिस्टम में कभी भी फेल नहीं कर सकता है। स्टार्टिंग आप छोटे से करिए, लेकिन बहुत शानदार और बहुत जानदार स्टार्टिंग करिए। आप कचरा सामान से स्टार्टिंग कर देते हो, बाद में आपको परेशानी होती है कि हमारा सिस्टम अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, लोग उसकी बुराई करते हैं और आप वहीं फेल हो जाते हैं, पैसे भी लगा देते हो, आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो सबसे पहले आपको स्टार्टिंग करनी पड़ेगी। तो मैं आपको बता रहा हूँ, आपको आहूजा से स्टार्टिंग ही करनी पड़ेगी। और यदि आप आहूजा से स्टार्टिंग नहीं करते हैं, किसी भी उल्टी सीधी चीज़ों से स्टार्टिंग कर देंगे तो आप साउंड सिस्टम में फेल हो जाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ, आपका सिस्टम कभी नहीं चलेगा। और आपको लास्ट में अगर आपको चलाना पड़ेगा तो आपको लास्ट में आहूजा पे ही आना पड़ेगा। फिर आप मिक्स सिस्टम तो चला सकते हैं फिर, लेकिन आपको मेन जो स्पीकर होते हैं, आप जो स्टेज के लिए, जो सिंगर के लिए जो देते हैं, उसमें एम्पलीफायर आहूजा के होना चाहिए और उसमें स्पीकर भी आहूजा के होना चाहिए। बाकी बाहर के लिए छोटी हल्की आवाज़ में आप कोई भी साउंड लगा के वो चला सकते हैं, उससे आपका दिखेगा कि बहुत सारा सिस्टम लगा है, तो आपका नाम रहेगा कि बहुत सारा सिस्टम लगाते हैं, ये बहुत सारा इनके पास सिस्टम है। ये तो नाम के लिए हो गया, लेकिन क्वालिटी आपको मंच पे क्वालिटी देना पड़ेगी और ऑडियंस के लिए भी क्वालिटी देना पड़ेगी। तो आपको मिक्स स्पीकर लगाने पड़ेंगे। आप उसमें 4 नकली लगाइए तो 2 उसमें आपको ओरिजिनल आहूजा के लगाने पड़ेंगे, नहीं तो आपको क्वालिटी कहीं से मिलने वाली नहीं है। तो इसके साथ ही हम अब चलते हैं अपने वीडियो पे, और मैं वीडियो पे आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से हमारा जो इको चैम्बर रोलैंड का होता है उसमें किस तरह से सेटिंग की जाती है और किस तरह से सेटिंग करके हम उसको चला सकते हैं, तो किससे हमारी सिंगिंग के लिए और उसके जैसे मान लो आप नॉर्मली बोलने के लिए या स्पीच वगैरह के लिए किस तरह से सेट करते हैं, तो मैं उसमें बताने वाला हूँ। बहुत शानदार आपको क्वालिटी मिलेगी। जो भाई हमारे इसमें नहीं जानते हैं, अभी जो नए हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगी। इसका सही जो सेटिंग होती है, मैं इसकी राइट सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा आपका टाइम बर्बाद नहीं करूँगा। बस मेरी बातों को थोड़ा ध्यान रखना और वीडियो को पूरा देखना, लास्ट तक देखना, कहीं भी आपको स्किप नहीं करना है, तो आपको बहुत ही इससे हेल्प मिलेगी। कुछ आपका टाइम बर्बाद ज़रूर होगा, तो बर्बाद होगा तो इससे आपको हेल्प भी बहुत मिलेगी, तो टाइम बर्बाद नहीं होगा। जो साउंड चलाने वाले हैं या जो इसमें क्षेत्र में नहीं आना चाहते, तो मैं उसके लिए भी बताने वाला हूँ कि आप सिर्फ अपने साउंड की शुरुआत आप छोटे से सिस्टम से भी कर सकते हैं। एक 250 वाट का एम्पलीफायर ले लीजिए, एक effect processor ये लीजिए और एक स्पीकर आहूजा का ले लीजिए। आपको बस ज़्यादा लेने की ज़रूरत, और 6 माइक ले लीजिए।
बस आपका प्रोग्राम शुरू हो जाता है। और यहाँ से आप जैसे ही प्रोग्राम करेंगे, जहाँ भी सिस्टम लगाएंगे तो लोग कहेंगे हाँ आपका सिस्टम बहुत अच्छा बोल। फिर आप दो स्पीकर ले लीजिए, दो मशीन ले लीजिए, तो एक पे स्पीकर चलाइए, एक पे आप हॉर्न चलाइए, तो इस तरह से आप धीरे धीरे बढ़ते। मैंने भी जो अपनी शुरुआत की थी, मैंने भी समझ लीजिए कि बिल्कुल आहूजा 250 वाट ही मेरे हाथ लगा था। सबसे पहले मैं जानता भी नहीं था, तब भी हमारे पास 250 वाट आहूजा ही लगा था। एक मिल गया था मुझे कहीं से पुराना, किसी ने बेचा तो मैंने ख़रीद लिया था उसको। और हमारे पास रोलैंड का ये इको था और एक स्पीकर मैंने बनवाया था, एक स्पीकर मैं माजा मार्केट से ख़रीद के लाया था और एक डिब्बा मैंने ख़रीदा था, इसको जो कैबिनेट बोलते हैं आप, तो वो कैबिनेट मैंने ख़रीदी थी अलग से। तो इससे मैंने शुरुआत की थी और वो सिस्टम इतना अच्छा वो चलता था कि लोग कहते थे कि देखो बड़े बड़े स्पीकर, दो दो तीन तीन स्पीकर लगाने वाले का जितना सिस्टम अच्छा नहीं चलता, इनका एक स्पीकर इतना अच्छा बोलता है। तो मेरा इसी से नाम हो गया और धीरे धीरे मैं कहीं से कहीं पहुंच गया हूँ। ये सब हमारे सही पकड़ की बात थी कि मुझको सही सिस्टम मिल गया। यदि मुझे, मैंने ये समझ लीजिए कि मुझे धोखे में ही, उल्टा मुझे किसी ने नहीं बताया, धोखे में ही मुझे अच्छा सिस्टम मिल गया और मेरी शुरुआत अच्छे से हो गई। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी शुरुआत भी बहुत बेस्ट तरीके से हो और आपका रुपया बेस्ट ना हो। तो इसके लिए आपको हमारी बात को मानना ज़रूरी है। आप YouTube की हज़ारों लाखों वीडियो भी देख लें। कुछ सिस्टम कुछ बताने वाले हैं, वो तो प्रचार करते हैं कि इस कंपनी का ले लीजिए, इस कंपनी का ले लीजिए, ये बहुत अच्छा है, इसमें ऐसा चलता है ऐसा। आप शुरुआत आहूजा से नहीं करेंगे तो आप पछताएंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। आप देख लेना, आप खुद सोचेंगे कि मैंने सजेस्ट किया था और आपने नहीं मेरी बात को माना और आप उसमें परेशान हो रहे हैं। इतना आपको ध्यान ज़रूर आएगा। तो मैं इसकी सेटिंग के लिए आपको बताता हूँ कि मैं इसकी सेटिंग कैसे करनी है। तो सबसे पहले हम इसका जो सिस्टम आपको बताते हैं, जो इसमें जो आउट होता है, आप देख रहे हैं यहाँ से जो आउट होता है, आउट में हम जो हमारा एम्पलीफायर होता है, एम्पलीफायर में आप ऑक्स में लगा देंगे या इन में लगा देंगे। तो आप देख लेंगे इसमें पीछे, तो जो एम्पलीफायर है इसमें जो आप देख रहे हो, ये यहाँ पे मैंने पीछे ऑक्स 1 में कनेक्ट किया है। तो ऑक्स 1 250 वाट का एम्पलीफायर है, ऑक्स 1 में कनेक्ट कर दिया और यहाँ से हमने इसको 250 जो एम्पलीफायर में ऑक्स 1 में दिया है और यहाँ मैंने इसको आउट से लिया है। जो यहाँ पे आउट होता है, दो आउट होते हैं इसमें, तो आप दो आउट यहाँ से ले सकते हैं। तो मैंने एक ही एम्पली लगाया है, इसलिए एक ही आउट लूँगा मैं यहाँ से। तो यहाँ पे एक आउट लिया और यहाँ पे पीछे दे दिया है। अब दूसरा जहाँ पे हमारे चार माइक यहाँ पे लगते हैं, बस आपका सिस्टम हो गया, चार माइक यहाँ पे लगते हैं। तो एक किसी में भी लगाइए, उसके लिए ए वॉल्यूम है, इसको फर्स्ट के लिए फर्स्ट वॉल्यूम, सेकंड माइक लगाएंगे। यहाँ पे माइक लिखा हुआ है सब पर, mic 1, mic 2, mic 3, mic 4। तो माइक 1 में लगाएंगे तो आपको 1 वाला खोलना पड़ेगा, 2 में लगाएंगे तो आपको 2 वाला, 3 में लगाएंगे तो 3 वाला खोलना पड़ेगा, 4 में लगाएंगे तो 4 वाला खोलना पड़ेगा। ये सभी लोग जानते हैं और जो भाई नहीं जानते हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि आपको इस तरह से करने हैं। जो जैसे नए हैं, कोई सिस्टम लाते हैं, अब पता नहीं उन्हें कैसे इसको लगाना है, तो आप जिसमें भी माइक लगाएंगे उसको वॉल्यूम को खोलेंगे। तो ये चारों वॉल्यूम के, चारों हमारे माइक के ये चारों वॉल्यूम हैं।
इसके बाद में मेन जो हमारा होता है वो सिस्टम क्या है हमारा इको का, ये तीन जो हमारे हैं इससे हमको इको सेट करना हो, ये इसका टोन होता है, तो इसका ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। आप उसको करेंगे उधर उधर तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो इससे कुछ नहीं, इसको मिडिल पे 50% पे रखेंगे इसको, तो इसको 50% पे रख लेंगे। बाकी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपका इसको डिले सेट करना है और किस तरह से इसकी शानदार क्वालिटी आपको मिलेगी। तो मैं आपको बिल्कुल पास से दिखाता हूँ कैमरे से, तो आप वहाँ पे आप देखिए किस तरह से मैं सेट करूँगा, फिर बोल के भी बताऊँगा किस तरह से इसकी आवाज़ आ रही है और किस तरह से कहाँ पे क्या इफेक्ट आपको लगाना पड़ेगा, तो मैं वो भी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो पे पूरा बने रहिए, लास्ट तक देखिए, मैं इसके सिस्टम को आपको पास से पूरा दिखाता हूँ। देखिए मैं आपको नज़दीक से सिस्टम को दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से। देखिए माइक 1 जो मैंने आपको बताया था, ये माइक 1 है, या नीचे होता है माइक 2, नीचे 3, ऊपर 3 और नीचे 4। तो इसी तरह से माइक 1 जो होता है हमारा, माइक दे लिखा है mic 1 volume, mic 2 volume, mic 3 volume, जो जिसमें भी लगाएंगे वो वॉल्यूम आपको खोलना है। तो इस तरह से आप उसको माइक को खोल सकते हैं। अभी मैंने माइक 1 में लगाया है तो मैं माइक 1 को यहाँ से खोलूँगा। तो देखिए मैंने इसमें ऑक्स 1 में इसको कनेक्ट कर दिया है, तो ऑक्स 1 वाला वॉल्यूम आपको खोलना है। तो आपने पहले हमने आपको बताया यहाँ से आउट लिया और ऑक्स 1 में लगा दिया। फिर क्या करेंगे, हम सीधे एम्पली पे आएंगे, यहाँ ऑक्स 1 देखेंगे और ऑक्स 1 में अगर इनमें लगाया है तो आपको कोई वॉल्यूम खोलने की ज़रूरत नहीं है, फिर तो आपका ऑटोमेटिक ही वो वर्क करेगा। और यदि ऑक्स 1 में लगाया तो ऑक्स 1 वाला वॉल्यूम यहाँ पे करेंगे। अब ये इसका जो स्विच होता है इसको इस साइड से ऐसा कर लेंगे, ठीक है। और इसको 80% लगभग आपको खोल लेना है, इससे कम वॉल्यूम भी नहीं आपको रखना है। 80% रखेंगे, 80% से थोड़ा इतना ज़्यादा भी रख देंगे, 90% भी रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन 80% इसको बेस्ट रहता है, 80% इसको रखना चाहिए। इसके बाद आप जो माइक है हमारा कनेक्ट हो गया है, इसका भी वॉल्यूम मैंने खोल दिया है। और अब देखते हैं, देखो इको की सेटिंग जो मैंने बना के अभी रखी है, तो यहाँ पे देखिए आपको 2 दिखाई दे रहा हो, ये जो आप निशान देख रहे हैं इसको आपको देखना है, ये जो मार्क दिखाई दे रहा है इसको आपको देखना है। तो ये जिस सीधे में होगा वो वॉल्यूम उतने पे सेट होगा, तो इतने पे यानी आप 2.5, 2 नहीं 2.5 इसको रखेंगे। इको का वॉल्यूम 2.5 पे होना चाहिए। और जो हमारा रिपीट सिंगिंग के लिए हम आपको बता रहे हैं, और ये 2.5 रिपीट होना चाहिए इसका। और जो स्पीड है, स्पीड आपको कितनी लेना है, जल्दी जल्दी आपको, स्पीड का मतलब क्या है, आपको जल्दी जल्दी बुलवाना है या धीमे धीमे बुलवाना है। जैसे बोलते हैं हेलो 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 इस तरह से, और आपको हेलो हेलो हेलो, तो ये स्पीड इसको मैनेज करता है कि आपको स्पीड क्या चाहिए। तो मैं 6 पे स्पीड रखता हूँ इसकी, ये सिंगिंग के लिए बहुत ही बेस्ट रहेगी। तो 6 पे रहेगी इसकी स्पीड।
और एक कह सकते हैं कि ये डिले टाइम भी कहीं कहीं बोलते हैं, कहीं डिले टाइम लिखा होता है, जैसे और कोई इक्विपमेंट होता है तो डिले टाइम होता है, ये स्पीड बोलते हैं, डिले टाइम भी बोलते हैं, तो डिले टाइम है ये। तो इसको 6 पर रख देंगे। रिपीट आपको कितना रखना है, कितने रिपीट कराना है, एक बार, दो बार, तीन बार, 10 बार, 50 बार, कितनी बार रिपीट कराना है, तो वो यहाँ से रिपीट की स्पीड यहाँ से बढ़ जाएगी। एक बार बोलेंगे तो दो बार बोलेगा, तीन बार बोलेगा, तो आपको कितना रिपीट कराना है, तो उसको जितना कम कराना हो तो कम पे रखिए और ज़्यादा रिपीट कराना हो तो इसको ज़्यादा पे रखिए। सिंगिंग के लिए हमारा 2.5 लगभग ये बेस्ट रहता है। तो यहाँ पे हम रिपीट को यहाँ पे सेट कर देते हैं, फिर हम आपको बोल के बताते हैं। तो ज़्यादा इसमें कुछ ज़्यादा कोई कलाकारी वाली बात नहीं है, बहुत ही आपका इससे बहुत ही बेस्ट रहेगा। तो देख लीजिए मैंने इसका वॉल्यूम जो है अभी हमने इसको वॉल्यूम को खोलते हैं और यहाँ से हम आपको टेस्टिंग करके बताते हैं कि किस तरह से आवाज़ आ रही है। तो आवाज़ को आप सुनिए, आपको किस तरह से आपको आवाज़ रखनी है। देखिए मैंने मेरा जो बेस है, बेस मैंने यहाँ पर रख दिया है। कभी कभी क्या होता है, जैसे आप छोटा सिस्टम लगाते हैं, आपको बेस अच्छे से नहीं मिल रहा है और आप मिक्सर वगैरह में इसको कनेक्ट किए हुए हैं, कहीं भी आपने लगाया हो तो बेस को थोड़ा बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे भी 50% से ज़्यादा भी इसको रख सकते हैं। तो आप यहाँ से बेस बढ़ाएंगे ढोलक वगैरह के लिए, तब ढोलक का बेस यहाँ से अच्छा आएगा, तो आपको यहाँ से बढ़ाना पड़ेगा। मिक्सर वगैरह में भी आप कनेक्ट करते हैं तो अब मिक्सर से आप बढ़ा रहे हैं, अच्छे से बेस नहीं आ रहा है, तो आपको फिर मशीन के यहाँ से आपको बेस बढ़ाना पड़ेगा। और जो हमारा ट्रैवल होता है तो ट्रैवल हम इसको फ्लैट रखेंगे, यानी ये जो हमारा होता है मिडल में इसको रख देंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे रख सकते हैं। यदि आप चाहें तो स्पीकर के लिए तो ये ठीक है, लेकिन अगर आप हॉर्न के लिए चाहें तो हॉर्न के लिए आप इसको 4 पे भी रख सकते हैं, ताकि हॉर्न में क्वालिटी अच्छी आए। और हॉर्न के लिए इसको भी हम बैक कर देंगे, यहाँ पे 4 के लगभग इसको कर देंगे तो बेस्ट क्वालिटी आपको मिलेगी। तो अभी मैं स्पीकर लगाया हूँ तो इतनी पे टेस्टिंग करने वाला हूँ, इस स्पीकर पे अच्छी आवाज़ आएगी यहाँ पे। और यदि थोड़ा बेस ज़्यादा आपको लगता है या कम लगता है तो आप यहाँ पर कम लगता है तो यहाँ बढ़ा देंगे, और यदि ज़्यादा लगता है तो यहाँ पे इतना कम, इतनी आपको ज़रूरत पड़ेगी, इससे आगे आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ये मतलब है बॉक्स के लिए। तो मैं टेस्टिंग करता हूँ, देखता हूँ कि किस तरह से इसकी आवाज़ आ रही है, आपको भी सुनाता हूँ, आप भी सुनेंगे इसको कि किस तरह से इसकी आवाज़ आ रही है। तो मैं टेस्टिंग करने वाला हूँ। हेलो हेलो। तो टेस्टिंग के लिए ये जो स्पीकर हमने लगाया हुआ है, यह आहूजा का SRX 220 speaker है और इसको मैं अभी टेस्टिंग के लिए चला रहा हूँ। बहुत अच्छा स्पीकर है ये भी। हेलो हेलो। तो ये जो आप रिपीटिंग देख रहे हैं, ये रिपीटिंग आपकी जो रिपीटिंग है, ये रिपीटिंग आपकी सिंगिंग के हिसाब से ठीक है। देखना, हेलो हेलो। आपको स्पीकर के पास से सुनाता हूँ थोड़ा। Hello hello.
हेलो हेलो। तो इस तरह से हमारी सिंगिंग में आवाज़ आनी चाहिए, इस तरह का रिपीटिंग होना चाहिए। जब हम गाएंगे इसको तो गाने पे ये आवाज़ बिल्कुल मिक्स होके और चलेगी, बहुत ही शानदार क्वालिटी आपको मिलेगी। तो इस प्रकार से बहुत ही शानदार आवाज़ आप यहाँ से सुन सकते हैं, बहुत ही शानदार क्वालिटी आपको यहाँ से मिल सकती है। तो इस तरह से आप सिंगिंग के लिए आप इस इफेक्ट का यूज करिए। और यदि आप वैसे आपको बोलना है तो हम फिर थोड़ा इसको कम कर देंगे। हेलो, इसको हमने देखिए यहाँ से इसको कम कर दिया है इको को। जैसे मान लो आप साधारण बोलने के लिए तो यहाँ से इको को देख लीजिए, यहाँ तक हमने 2 पे कर दिया है और 2 से थोड़ा नीचे भी कर देंगे तो ये बोलने के लिए बहुत अच्छा रहेगा। जैसे मंच से कोई बोलता है, संचालन वगैरह करता है, तो आपकी आवाज़ यहाँ से बहुत अच्छी आएगी। और थोड़ा थोड़ा इसको वॉल्यूम को इसको भी थोड़ा थोड़ा कम कर देंगे और इसकी जो रिपीट ये थोड़ी है तो इसको भी और थोड़ा बढ़ा देंगे। हेलो, तो इस तरह से ये जो हमारा है बोलने के लिए जो इफेक्ट है वो इस तरह से आएगा। देखिए बोलने के लिए यहाँ पर देखिए 2 पे रखा है इसको, और इसको भी हमने 2 पे रख दिया है और इसको यहाँ से थोड़ा बढ़ा दिया, इसको 7 पे कर दिया। तो 7 पे इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी बोलने के लिए होगा। और यदि आप सिंगिंग के लिए करते हैं तो एक बार और देख लीजिए, इसको हम 6 पे लाएंगे और इसको 2.5 लाएंगे, ठीक है। तो इसको 2.5 कर देंगे, इसको भी 2.5 कर देंगे, तो ये सिंगिंग के लिए बहुत अच्छा इफेक्ट आपको मिलेगा। तो कुछ भी आप इसमें गाएंगे तो आपका बहुत ही अच्छी आवाज़ आएगी और बहुत ही शानदार क्वालिटी मिलेगी। हेलो हेलो, जैसे अलाप वगैरह भरते हैं लोग सिंगिंग वगैरह में तो बहुत ही अच्छा आएगा। देखिए मैं आपको सुनाता हूँ थोड़ा। हेलो ला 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 ला। तो इस तरह से जो आवाज़ है वो बिल्कुल खिंचती हुई जानी चाहिए, पीछे आवाज़ टूटे ना, जल्दी ना टूटे, इसलिए उसको आपको इस तरह से इफेक्ट, इसमें आपको इस तरह से इफेक्ट रखना पड़ेगा क्योंकि आवाज़ इसकी जल्दी टूट ना जाए। यानी कुछ लोग क्या करते हैं कि इफेक्ट जल्दी गिरा देते हैं तो और जैसे वो गाते हैं अलाप वगैरह लेते हैं तो आवाज़ जल्दी टूट जाती है। तो आपको इस प्रकार से रखेंगे तो आवाज़ नहीं टूटेगी, बहुत शानदार आपको क्वालिटी इसमें मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। जिन भाइयों ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, धन्यवाद।